नीरज पब्लिकेशन की गाइड खरीदिए। आपको यहाँ पर स्पेशल ऑफर दिया जा रहा है। अगर आप पाँच सौ रुपये से ज़्यादा की गाइड खरीदते हैं तो आपको सीधा फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल रहा है। यहाँ पर आपको सभी तरीके की IGNOU की जो गाइड्स हैं वो आपको मिल जाएंगी, चाहे वो बी ए जी हो, बी कॉम जी हो, बी एस सी जी हो या फिर एम ए के कोई भी कोर्स हो। यहाँ पर एम ए का स्पेशल कॉम्बो ऑफर भी है जो जहाँ पर आप एक साथ पूरे साल की बुक जो है वो खरीद सकते हैं। जब आप परचेज करेंगे तो आपको फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट मिलेगा पाँच सौ रुपये से ज़्यादा की गाइड खरीदने पर। साथ ही आप मेरा जो स्पेशल कूपन कोड है Chauhan, जब आप यहाँ पर डालेंगे तो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट जो है मिलेगा। इसका जो लिंक है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स खोलिए और जो लिंक दिया है उससे आप अपनी नीरज पब्लिकेशन की जो गाइड्स हैं वो ज़रूर खरीदें।
आप देख रहे हैं chauhan videos और IGNOU की तरफ से December 2023 के एग्जाम के लिए बहुत अच्छी न्यूज़ आपके लिए आई है। December 2023 के एग्जाम के बारे में मैंने आपको कल बताया था कि आपके लिए जो एग्जामिनेशन फॉर्म है 27 अक्टूबर 2023 यानी कि आज 6 बजे तक लास्ट डेट है। पाँच सौ रुपये का लेट फीस देंगे आप तो आपको जो एग्जामिनेशन फॉर्म है आपको भर पाएंगे। उसके बाद ग्यारह सौ रुपये की लेट फीस होने वाली है। लेकिन आज IGNOU की तरफ से एक बड़ी अपडेट जारी की गई जिसकी उम्मीद नहीं थी, क्योंकि अगर उनको विदाउट लेट फीस आपके लिए जो लास्ट डेट है उसको इंक्रीज करना था तो 22 अक्टूबर के तुरंत बाद कर देना चाहिए था, क्योंकि कुछ स्टूडेंट ऐसे हो जरूर होंगे इसके बीच में, यानी कि 23 अक्टूबर को, 24 अक्टूबर को, 25 अक्टूबर को और 26 अक्टूबर को जिन STUDENTS ने अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भरा है जरूर उन्होंने पाँच सौ रुपये की लेट फीस भी आपकी सबमिट की होगी। लेकिन अब IGNOU की तरफ से जो नई अपडेट आई है उसमें जानकारी दी गई है कि the last date to apply online for term end examination December 2023 10 November 2023 यानी कि 10 नवंबर तक है, वो भी विदाउट लेट फीस, यानी कि बिना किसी लेट फीस के आप 10 नवंबर तक आप अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भर सकते हैं। इसको भी चेंज कर दिया गया। अगर आप नीचे यहाँ पर देखें तो अभी तक यहाँ पर नजर आ रहा था कि 23 अक्टूबर से लेकर 27 अक्टूबर तक आप भरिए पाँच सौ रुपए की लेट फीस के साथ, लेकिन इसको चेंज कर दिया गया है और अब ये है 23 अक्टूबर से आप 10 नवंबर 2023 तक भरिए, ऑनलाइन भरिए और ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म आप भर सकते हैं। दो सौ रुपये पर कोर्स के हिसाब से आपकी सब्जेक्ट फीस है वो लगेगी और कोई भी लेट फीस नहीं लगेगी, यानी कि जो पाँच सौ रुपये की लेट फीस अब तक लग रही थी उसको हटा दिया गया है। यानी कि जो भी स्टूडेंट अपने एग्जामिनेशन फॉर्म को आप भरना चाहते हैं वो 10 नवंबर तक भर सकते हैं ऑनलाइन विदाउट लेट फीस। यहाँ तक कि उसके बाद भी जानकारी दी गई है कि 10 नवंबर के बाद भी अगर किसी को अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भरना है तो भर सकता है, लेकिन रीजनल सेंटर जाकर भरना होगा और ग्यारह सौ रुपये की लेट फीस आपको जमा करनी होगी। तो आप 10 नवंबर 2023 तक अब अपना एग्जामिनेशन फॉर्म ऑनलाइन सबमिट कर सकते हैं बिना किसी लेट फीस के।
इसका मतलब एक और चीज़ है कि आपकी जो असाइनमेंट सबमिशन के ऊपर थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा था कि आपकी लेट फ़ीस आपका जो एग्जामिनेशन फॉर्म की लास्ट डेट है उसको आगे एक्सटेंड नहीं किया गया, तो क्या असाइनमेंट सबमिशन की लास्ट डेट को एक्सटेंड किया जाएगा या नहीं किया जाएगा? उसमें भी अब ये बात कंफर्म हो जाती है कि आपके लिए असाइनमेंट सबमिशन की लास्ट डेट भी इंक्रीज होने वाली है हंड्रेड परसेंट। यानी कि आपके लिए दो दो अच्छी खबर है, एक तो असाइनमेंट सबमिशन की लास्ट डेट भी अब एक्सटेंड की ही जाएगी, दूसरा आप अब 10 नवंबर 2023 तक अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भर सकते हैं विदाउट लेट फ़ीस, बिना किसी लेट फ़ीस के। तो आज की वीडियो में इतना ही। आगे उन STUDENTS के बारे में जिन STUDENTS ने पाँच सौ रुपये की लेट फ़ीस जो है वो तेईस अक्टूबर से लेकर छब्बीस अक्टूबर के बीच में भर दी थी, उसके बारे में IGNOU क्या अपडेट देता है उसके बारे में अगर कोई भी जानकारी मुझे मिलती है तो मैं आपको जरूर उसके बारे में जानकारी दूंगा। इसलिए आप लगातार चैनल पर बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसको दबा दीजिए ताकि कोई भी नई वीडियो मेरी तरफ से आती है तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो आज की वीडियो में इतना ही।